नमस्ते बच्चों, मैं Dr.Seema choudhary, सह आचार्य संस्कृत राजकीय महाविद्यालय बूंदी। प्रथम वर्ष के पाठ्यक्रम kumarsambhava के पंचम सर्ग के तिरपन श्लोकों का अध्ययन हमने अभी तक कर लिया है। अब आप ये चौवनवा श्लोक देखिए। असह्य हुंकार निर्वर्तितः पुरा पुरारिम अप्राप्त मुखः शिलीमुखः इमां हृदये व्यायत्पात पातम क्षिणोत् विशीर्ण मूर्तेरपि पुष्पधन्वनः। अन्वय देखिए इसका। पुरा असह्य हुंकार निवर्तितः पुरारिम अप्राप्त मुखः विशीर्ण मूर्तैः पुष्पधन्वनः शिलीमुखः इमां हृदये व्यायत्पातम अक्षिणोत्। तो पुरा यानी प्राचीन समय में, जो पहले जो था पूर्व समय में, असह्य हुंकार निवर्तितः, जो क्या था कि पुरा यानी प्राचीन समय में नष्ट शरीर वाले भी असह्य जो हुंकार थी उसके द्वारा लौटा हुआ, निवर्तित यानी लौटाया गया। पुरारी, जो पुरारी किसको कहा गया है? पिनाक पाणी को, शिव को। तो जो पुष्प के धनुष वाले अप्राप्त मुख, जिसने अग्रभाग ने, जिसके अग्रभाग ने भी नहीं प्राप्त किया हो, ऐसे विशीर्ण मूर्त नष्ट शरीर वाले पुष्प धन्वन, जो पुष्प के धनुष वाले कामदेव हैं, उनके बाण शिलीमुख, जो कैसे थे बाण, तीक्ष्ण थे, उनको इमाम इसके हृदय यानी हृदय में व्यायत पातम अक्षिणोत, गहरा घात उनके द्वारा कर दिया गया है। तो यहाँ क्या कहना चाह रहे हैं वो कि जिनका पूर्व समय में शरीर नष्ट हो चुका था, वो भी जो पुष्प धन्वन हैं, पुष्प के धनुष वाले कौन हैं? कामदेव हैं। उनके शिलीमुख तीक्ष्ण बाणों ने, वो कैसे थे कि असह्य हुंकार निर्वर्तितः, जो असहनीय पुरारिम, पुरारी यानी शिव की हुंकार मात्र से ही जिसको लौटा दिया गया था, जिनके अप्राप्त मुख, और जिन शिव के अग्रभाग ने भी उस जो बाण था उसको प्राप्त नहीं किया था, उनके पास तक वो आगे के भाग तक भी नहीं पहुंच पाया था।
उस बाण ने इमाम हृदय, इसके हृदय में व्यायत पातम अक्षिणोत, गहरा घाव कर दिया है। अर्थात उस बाण से ये पार्वती जी अत्यंत आहत हो गई हैं। यहाँ जो श्लोक है बच्चों, इसमें पार्वती की सखी ने कामदेव को भस्म करने वाली पूर्व घटना की ओर संकेत करके बताया है कि किस प्रकार से कामदेव जो थे वो पहले भस्म हो गए थे शिव की असहनीय हुंकार मात्र से। तो अब इससे अगला श्लोक देखिए। तदा प्रभृत्युम उन्मदना पितुगृहे ललाट ललाटिका चंदन धूसरालका न जातु बाला लभते स्म निवृत्तिं तुषार संघात शिलातलेषु अपि। अन्वय देखिए इसका। तदा प्रभृति पितुः गृहे उन्मदना ललाटिका चंदन धूसरालका बाला जातु तुषार संघात शिलातलेषु अपि निवृत्तिं न लभते स्म। तो तदा प्रभृति उस समय से ही, जो उसी समय से आरंभ हो गया था या तभी से लेकर के, वो तभी से कब से है, जब से कामदेव के बाण से विद्ध होने के बाद से। तो पितुः गृहे, जो पिता के घर में उन्मदना उत्कृष्ट काम वाली थी, और ललाटिका चंदन धूसराल का, जो क्या करती थी, अपने ललाट पर स्थित तिलक के चंदन से धूसराल का सफ़ेद बालों वाली यह बाला यानी यह बाला जातु तुषार संघात शिलातलेषु, बर्फ की, तुषार यानी बर्फ की, संघात यानी जमी हुई, शिलातलेषु चट्टानों पर भी जो अपि निवृत्ति न लभते स्म, निवृत्ति यानी जो कि सुख का अनुभव न लभते नहीं करती थी, अर्थात जो बर्फ की चट्टानें थी जमी हुई उन पर भी वह सुख को प्राप्त नहीं कर पा रही थी, वहाँ भी उन्हें आराम नहीं मिल रहा था, ऐसी वो पार्वती थी। तो एक बार इसका अर्थ फिर से देख लीजिए। तदा प्रभृति उस समय से लेकर, अर्थात जो कामबाण से विद्ध होने के बाद से वो पितुगृहे पिता के घर में उन्मदना उत्कृष्ट काम वाली ललाटिका चंदन धूसरालका ललाट पर स्थित तिलक के चंदन से सफ़ेद बालों वाली बाला, ये जो बाला थी वो तुषार संघात शिलातलेषु, तुषार यानी बर्फ़ की संघात जो इकट्ठी हो गई हैं ऐसी शिलातलेषु, जो जिनकी चट्टान शिला बन गई है, ऐसे पर भी वो न लभते, नहीं प्राप्त कर पा रही थी किसको? निवृत्तिम, सुख को। अर्थात इतनी ठंडी शिला पर भी बैठकर उन्हें शांति या सुख का अनुभव नहीं हो पा रहा था। तो इस श्लोक में पार्वती की सखी ने कामबाण के प्रहार से आहत होने के बाद पार्वती की जो स्थिति की हुई है उसका चित्रण किया है। वे काम से इतनी संतप्त हो गई थी कि बर्फ़ की चट्टानों पर भी उन्हें संतोष या सुख प्राप्त नहीं हो पा रहा था। यहाँ ये चंदन धूसरालका में ललाटिकायाः चंदनम ललाटिका चंदनम षष्ठी तत्पुरुष का प्रयोग किया गया है। इससे अगला श्लोक देखिए। उपात्तवर्णे चरिते पिनाकिनः स बाष्पकंठ स्खलितै पदैरियम् अनेकशः किन्नर राजकन्यकः वनांत संगीत सखिर्रोदयत। अन्वय देखिए इसका। इयं पिनाकिन चरिते उपात्तवर्णै स बाष्पकंठ स्खलितै पदै वनांत संगीत सखी किन्नर राजकन्यका अनेकशः अरोदयत। तो पिनाकिनः, ये जो पार्वती हैं, इयम, ये जो पार्वती हैं वो पिनाकिनः भगवान शिव की चरिते जो वीरता है उसके उपात्त वर्णे सती, जो गीत गाने पर कैसी हो रही हैं, सवाष्पकंठ स्खलित, अश्रुओं से युक्त कंठ भर आने के कारण गदगद होकर के जो टूटे फूटे अस्पष्ट शब्द उनके द्वारा वनांत संगीत सखी ही, वन प्रदेश में रहने वाली संगीत की अपनी सखियों को, सहेलियों को, वो कैसी सखियाँ हैं, किन्नर राज कन्यका, जो कि किन्नर राजाओं की कन्याओं को भी बार बार अनेकशः अरोदयत, बार बार रुलाती गई थी। तो यह पार्वती क्या है, इयम, यह पार्वती पिनाकिनः भगवान शिव की चरिते जो वीरता है उसके उत्पात वर्णे गीत गाने से पर गीत गाने पर सवाष्पकंठ स्खलित अश्रु सहित गदगद कंठ से अस्पष्ट निकलने वाले शब्दों के द्वारा, पद यानी शब्दों के द्वारा वनांत संगीत सखी ही वन प्रदेश में साथ गाने वाली अपनी सखियों किन्नर राजकन्या ऐसी किन्नर राजाओं की, गंधर्व राजाओं की जो कन्याएँ हैं उनको भी अनेकशः अरोदयत बार बार रुलाती थी। तो यहाँ बच्चों भगवान शिव के गीतों को गदगद कंठ से गाती थी। कौन? पार्वती। वह इतनी भाव विहल हो जाती थी कि उसके साथ वाली किन्नर राजकन्याएँ भी उसके साथ साथ अनेक बार रो पड़ती थी। यहाँ उपात्त वर्ण में उपात्तः वर्णः यस्य तत् उपात्त वर्णः तस्मिन् उपात्त वर्णे बहुव्रीहि समास है। अरोदयत में रुद, णिच और लंग लकार का प्रथम पुरुष एक वचन का प्रयोग किया गया है। अब इससे अगला श्लोक देखिए आप। त्रिभाग शेषासु निशासु च क्षणं निमील्य नेत्रे सहसा व्यबुध्यत क्व नीलकंठ ब्रज सीत्यलक्ष्यवाक् असत्यकंठार्पित बाहुबंधना। इसका अन्वय देखिए बच्चों। च त्रिभागशेषासु निशासु क्षणं नेत्रे निमील्य हे नीलकंठ क्व व्रजसि इति अलक्ष्यवाक् असत्यकंठार्पित बाहुबंधना सहसा व्यबुध्यत। यहाँ पर कहा जा रहा है च और या तथा त्रिभाग शेषासु, रात्रि के तीसरे भाग के शेष रह जाने पर निशासु क्षणम मुहूर्त मात्र के लिए नेत्रे निमील्य है, अपनी आँखों को बंद करके जो अचानक ही हे नीलकंठ हे नीलकंठ क्व व्रजसी, आप कहाँ जा रहे हो, इति इस प्रकार से अलक्ष्यवाक बिना किसी को, अलक्ष्य यानी बिना किसी को लक्ष्य किए हुए, वाक यानी वाणी बोलती हुई, च और काल्पनिक असत्य कंठार्पिता बाहुबंधना, जो काल्पनिक गले में ही अपनी भुजाओं को डालती हुई जाग जाती, सहसा अचानक ही व्यबुध्यत जाग जाती थी।
तो इसका अर्थ फिर से देख लीजिए बच्चों, वो क्या करती थी पार्वती च, और क्या करती थी त्रिभाग शेषाशु, जो रात्रि के तीसरे भाग के शेषाशु शेष रह जाने पर निशाशु क्षणम मुहूर्त मात्र के लिए आँखों को नेत्रों नेत्रई आँखों को निमील्य यानी बंद करके ही क्या कहती थी अचानक ही, हे नीलकंठ, इस प्रकार से क्व व्रजसी, आप कहाँ जा रहे हो इति, इस प्रकार से अलक्ष्यवाक बिना किसी को लक्ष्य करके वाणी बोलती हुई और असत्य काल्पनिक रूप से ही कंठ अर्पित गले में ही अपनी बाहु बंधना भुजाओं को डालती हुई सहसा यानी अचानक ही व्यबुध्यत जाग पड़ती थी। ऐसी इस प्रकार का व्यवहार उन पार्वती का हो गया था। तो इस श्लोक में जो भगवान शिव के वियोग में विरह वेदना से व्यथित पार्वती का इस पद्य में, इस श्लोक में चित्रण किया गया है या बताया गया है। सखी ब्रह्मचारी से कहती है कि कभी-कभी तो ये स्थिति भी आ जाती थी कि रात्रि में यह बिना किसी को लक्ष्य किए ही कुछ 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 न कुछ बोलने लग जाती थी तथा शिव का गला वहाँ न होने पर भी झूठे गले को अपनी भुजाओं से पकड़ने का प्रयास भी करती थी। इस प्रकार वो जो पार्वती थी उनकी स्थिति हो गई थी। यहाँ नीलकंठ में नीलः कंठः यस्यासौ नीलकंठः बहुव्रीहि समास है और असत्य कंठार्पित बाहु बंधना में असत्यश्च असौ कंठः असत्यकंठः कर्मधारय समास है। तो बच्चों, आज हमने ये चार श्लोक पढ़े हैं जिसमें बताया गया है कि जो पार्वती हैं उनकी स्थिति किस प्रकार की हो गई है। उसमें वो जो अपन ने चौवनवा श्लोक पढ़ा है हमने, उसमें पहले बताया गया है कि जो कामदेव हैं उनका भी जो पुष्पों वाला धनुष था वो जो शिव हैं उनके द्वारा लौटा दिया गया था, जो उनके शिव के आसपास अग्रभाग भी जिसका शिव के पास नहीं पहुंच सका था, उस कामदेव के बाण के द्वारा वो पार्वती अत्यंत ही आहत हो गई थी। और उससे जो अगला श्लोक है उसमें ये बताया गया कि कामदेव के जो बाणों से विद्ध होने के बाद से पिता के घर में भी जो उत्कृष्ट रूप से निवास कर रही थी, वो जो पार्वती हैं ऐसी, वो बर्फ़ की जमी हुई चट्टानों पर भी सुख को, संतोष को प्राप्त नहीं कर पा रही थी। इसके अतिरिक्त जो पार्वती हैं, वो कैसी हैं कि भगवान शिव की वीरता के गीत गाने पर अश्रु सहित गदगद कंठ से अस्पष्ट निकलने वाले शब्दों के द्वारा वन प्रदेश में साथ गाने वाली अपनी सखियों, किन्नर राजाओं की कन्याओं को भी बार बार रुला देती थी। और जो अंतिम श्लोक है, इसमें भी बताया गया है कि जो रात्रि का तीसरे भाग शेष रह जाने पर, तीसरे भाग के शेष रह जाने पर मुहूर्त मात्र के लिए भी जो आँखों को थोड़ा सा भी बंद करती थी और फिर जैसे ही आँखें बंद होती थी, उनके नेत्र बंद होते थे तो वो ये आवाज़ लगाती थी कि हे नीलकंठ, हे आप कहाँ जा रहे हो। इस प्रकार से वो बोलती थी या कहती थी और काल्पनिक गले में ही अपनी भुजाओं को डालती हुई जाग पड़ती थी। तो आज हमने बच्चों ये इन चार श्लोकों का अध्ययन किया है। आशा करती हूँ कि आपको इनका अर्थ समझ में आ गया होगा। इसके आगे हम अगली कक्षा में प्रारंभ करेंगे।